बाबा चंचल का एक रूप ऐसा भी, जहाँ पर एक तरफ धर्म धार्मिक कार्यों में सक्रिय हैं बाबा चंचल, वही दूसरी तरफ सियासत का दामन थामा है। नमस्कार, आप जुड़ चुके हैं Dainik Shiv Times से। मैं रश्मि शर्मा, कैमरामैन शुभम भगत के साथ। आखिर क्यों थामा बाबा चंचल ने सियासत का दामन, आखिर क्या वजह रही है? क्योंकि जिस तरह से बात करें कि जिस तरह से शुरू में हमने कहा कि एक रूप ऐसा भी, ना जाने कितनी बेटियों के सर पर हाथ रखा, कितनी बेटियों का कन्यादान किया बाबा चंचल ने, तो आखिर क्या दान पड़ी जो इन्होंने सियासत का दामन थामा, यानी कि भाजपा में एंट्री की और लगातार अपनी स्पीच के माध्यम से ये काफ़ी लोगों में चर्चित रहते हैं। क्या बाबा चंचल के भाजपा में आने से भाजपा को और मजबूती मिली है या उद्देश्य कोई और ही है? चलिए जानते हैं बाबा चंचल जी। बाबा जी, सबसे पहले आपका फिर से एक बार बहुत स्वागत है।
नमस्कार। नमस्कार।
बाबा जी, आप धर्म धार्मिक कार्यों में हमने देखा, सुना भी है, काफ़ी लोग आपके साथ संगत जुड़ी हुई है, जो भी इस समय यहाँ पर आपके यहाँ खड़े हैं हमारे साथ, तो क्या वजह थी कि आपने सियासत में जाना ज़रूरी समझा?
मैडम, इस मौके पर मैं ये कहना चाहता हूँ, जो हमारा दरबार है, दरबार में जब गरीब लोग आते हैं तो मैं उनकी पूरी ज़रूरतें जो है पूरी नहीं कर सकता हूँ। तो मैं यही मेरी एक सोच थी, भाई हम सरकार के साथ जुड़ें, सरकार सरकार के साथ मिलकर भारत के लिए काम करें और गरीबों की जो ज़रूरत है वो पूरी कर सके। जैसे मान के चलो बेटियों की शादी का गवर्नमेंट पैसे देती है, तो मैं ये कहना चाहता हूँ वो पैसे शादी से जो सत्तर हजार रुपया शादी का गरीब बेटियों का मिलता है, वो शादी से आठ दिन पहले मिलना चाहिए। और जैसे आ, जम्मू में आ, मान के चलो मकान किराए पर दे दिया, दुकान किराए पर दे दी, तो वो आ, जो कब्जे वाले लोग होते हैं वो उनको छोड़ते नहीं, वो बेचारे कोर्ट में या अदालत में चले जाते हैं, बीस बीस वर्ष या दस दस वर्ष केस लड़ते रहते हैं, वो कब्जे वाला छोड़ता नहीं। तो मेरी एक बहुत मेरे दिल में एक सोच थी, भाई मैं समाज के लिए काम कर सकूं और कट्टर काम कर सकूं।
वो तो आप ऐसे भी कर रहे थे बाबा जी।
नहीं, पूरा काम नहीं कर सकता हूं मैडम।
क्योंकि आपने कहा ना जो शादी की लड़की के लिए पैसे मिलते हैं, पर वो भी तो सर्वे के आधार पर मिलते हैं ना। कई जगह हमने गांव में गए हैं, हमने अपने माध्यम से, एनजीओ के माध्यम से उन लड़कियों के कन्यादान करवाया, मदद करवाई है शादी में। सरकार की तरफ से स्कीमें तो निकलती हैं, आपको लगता है कि उन बेटियों तक पहुंच पाती हैं टाइम से?
मैडम, जैसे
या तो सर्वे के ऊपर डिपेंड है, सर्वे में तो या तो भाई भतीजा मासी बहन उनको डाल दिया जाता है, जो सही डिजर्व डिजर्विंग होती हैं बेटियाँ या लड़कियाँ, उन तक वो फ़ायदा नहीं पहुँच पाता।
मैं इसीलिए आगे आना चाहता हूँ, मैं यही कहना चाहता हूँ जो लोगों को ठीक तरीके से हक जो है वो मिले, हम अपने गांव के लिए, देश के लिए, भारत के लिए वो काम करें। देखो लीडर आते,
तो आपने कहा कि धर्म बचना चाहिए, हमारा हिंदुस्तान बचना चाहिए, लोगों की परेशानियां दूर हो, तो भाजपा ही क्यों?
मैं आपको यही कहना चाहता हूं, आप मुझे ये बताओ, पिछली सरकारों ने सत्तर साल जो राज किया है जम्मू कश्मीर पर, उग्रवादियों को पैदा किया गया, पत्थरबाजों को पैदा किया गया, लाल चौक में पाकिस्तान का झंडा खड़ा किया गया और पांच लाख कश्मीरियों को मार कटाई करके उनको बाहर निकाला गया। क्या ऐसी पार्टियों का साथ देना है बाबा चंचल सिंह ने? मैं वो उस पार्टी का साथ दूंगा जो भारत के लिए काम करती है, भारत के लिए जीते हैं, भारत के लिए मरते हैं। हम ऐसी पार्टी का साथ देंगे, हम ऐसी पार्टियों का साथ नहीं देंगे जो देशद्रोहियों को पैदा करे।
आपने कहा लाल चौक, लाल चौक में आज तक तिरंगा नहीं लहराया था, अब भाजपा के टाइम में लाल चौक पर तिरंगा लहराया गया।
आप ये मुझे बताओ, हमारी बीजेपी सरकार ने कश्मीर में जो काम किया है वो कोई भी सरकार नहीं कर सकी।
जी।
बीजेपी एक ऐसी सरकार है, बीजेपी एक ऐसी पार्टी है, वो किसी धर्म के खिलाफ नहीं है। वो चाहती है हिंदू, मुसलमान, सिख, ईसाई सब धर्म के लोग मिलकर भारत के लिए काम करें, देश के लिए काम करें।
तो जिस तरह से लाल चौक में भाजपा के होते तिरंगा लहराया गया, तो भाजपा के खुद के हेडक्वार्टर में अभी तक तिरंगा क्यों नहीं लहराया?
नहीं, तिरंगा लगा हुआ है, कोई हो सकता है बीच में नहीं हो, कोई ऐसी बात नहीं है।
नहीं, नहीं लगा हुआ सर, वही तो पूछ रहे हैं बाबा जी, नहीं लगा हुआ।
तो नहीं, तिरंगा, तिरंगा जो है, तिरंगा हमारी शान है।
दूसरों को ज्ञान तो देते हैं, दूसरों को आदेश तो देते हैं भाई, हर, हर सरकारी इदारे, हर सरकारी ऑफिस के ऊपर तिरंगा लगना चाहिए।
देखो, देखो मैडम, मैडम जी, मैं तो आप, आपको एक बात, आप देखो, आप, आपको बिल्कुल, मैंने, मैंने कई साल, कई वर्ष आपके चैनल के थ्रू ये कहा था, हाँ।
तो भाजपा के अभी तक, आज भी हमने कवर किया।
हमारे हिंदुस्तान के कोने कोने पर तिरंगा होना चाहिए, हर जगह, हर जगह।
तो भाजपा हेडक्वार्टर में जो तर्क देता है भाई, दूसरी पार्टियों को कहता है ये देशद्रोही पार्टी है, बाकी जो विपक्षी दल उनको कहता है देशद्रोही है। और जब पीडीपी ऑफिस के बाहर कितना बवाल उठाया था, उन्होंने तिरंगा नहीं ल-, लगाया, तो खुद के ऑफिस में क्यों नहीं लगाया?
आ, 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 आप मुझे बताओ, आप मुझे बताओ, किसी पार्टी में इतना दम था जो कश्मीर में तिरंगा झंडा जो है वो खड़ा कर सकते थे?
यार सर वही तो कह रहे हैं, अपनी ऑफिस में तो लग...
वो बीजेपी पार्टी ही है।
सर बीजेपी ने अपने ऑफिस में नहीं लगाया, चिराग तले अंधेरा सर।
और उसके बाद, उसके बाद सुनो, उसकी आप बोलते हो ना बीजेपी पार्टी कहती है दूसरी पार्टी ने क्या किया।
और पहले आप घर से charity begins at the home sir, घर से शुरू होती है।
मैं, मैं, मैं बताता हूं आप, मैं बताता हूं आपको, दूसरी पार्टियों ने पीओके जो था वो पाकिस्तान को दे दिया, कुछ हिस्सा पीओके का जो है चीन को दे दिया। हमारे लाखों नौजवान वो शहीद हुए हैं, उन्होंने बलिदान दिए हैं। हमें उन बलिदानों को याद करना चाहिए और बीजेपी पार्टी का साथ देना चाहिए। बीजेपी ही एक ऐसी पार्टी है जो भारत को बचा सकती है। आप मुझे बताइए, हमारे बेल्ट फोर्स के जवान, इंडिया आर्मी के जवान, बीएसएफ के जवान, सीआरपी के जवान बॉर्डरों पर बैठे हुए थे, तो आर्डर दिल्ली कांग्रेस की गवर्नमेंट के पास पड़ा था। जब तक आर्डर नहीं मिलता तब तक पाकिस्तान पर गोली नहीं चला सकते थे। हमारे जवान जितने शहीद होते हैं होते रहे। जे कांग्रेस की सरकार का ये पहरा था। आज बीजेपी ने कहा है अगर पाकिस्तान एक गोली चलाता आप सौ गोली चला सकते हो, पाकिस्तान एक गोला फेंकता आप सौ गोला फेंक सकते हो। उसकी वजह क्या है? बीजेपी सरकार ने बेल्ट फोर्स के जवानों की जेब में ऑर्डर डाल के रखा हुआ। उन्होंने बोला परवाह कोई नहीं, जितने गोले फेंकने फेंको, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मनीषन खरीदने के लिए बैठा हुआ है, पैसा लगाया है। हमारी बेल्ट फोर्स के युवानों को नंबर वन बनाने की तैयारी की है। अगर हमारी फोर्स, हमारे बेल्ट फोर्स के युवान, इंडिया आर्मी के जवान बॉर्डरों पर बैठे हुए हैं तो पूरा भारत चैन की नींद सोता है। मैं नमन करता हूं बेल्ट फोर्स के जवानों को। वही जवान ऐसे हैं जो देश को देश को बचाने का काम करते हैं।
पर उसका सर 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 उसका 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 श्रेय भी भाजपा के नेता ले जाते हैं।
मेरी बात सुनिए।
आप तो क्या, बिल्कुल हम अपने जवानों पर गर्व करते हैं, जितनी भी पैरामिलिट्री फोर्स हैं, दिल से सैल्यूट करते हैं।
हाँ, गर्व गर्व करते हैं, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है।
अगर वो सरहद हो पा रहे हैं तो अपने घरों में सुरक्षित चैन की नींद सोते हैं।
हाँ सुनिए मेरी बात।
जी।
और मैं गवर्नमेंट के आगे एक अपील और की थी शहीद जवानों के लिए, भाई उनके जो भी परिवार हैं, सौ काम छोड़कर सरकारी दफ्तरों में सबसे पहले शहीद शहीदी जो परिवार हैं उन लोगों के काम जो हैं वो होने चाहिए, उनको कभी कहीं भी आंच नहीं आनी चाहिए। ये भी मैंने अपील की थी। और हमारी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी वो एक पूजनीय है, जिन्होंने 500 साल पुराना राम मंदिर बना के पूरे वर्ल्ड को दिखा दिया, पूरे भारत को दिखा दिया। हमारी आशा जो है सनातन धर्म के साथ जोड़ी है, पूरी दुनिया सनातन धर्म से पैदा हुई है। सनातन धर्म ही एक ऐसा है जिसमें पूरा संसार बाहर निकला हुआ है। तो मैं ये कहना चाहता हूं, अच्छे प्रधानमंत्री हमारे हैं। हमारे लोगों ने अगर 70 साल पिछली सरकारों के मुख्यमंत्री बने हैं तो हमारे बीजेपी का भी मुख्यमंत्री एक बार बना के जनता ने देखना चाहिए, देखो क्या मजा आता है।
बिल्कुल बिल्कुल, मजे तो आ रहे हैं, जनता मजे ले रही है सर।
है?
बिल्कुल ये बताने चाहिए, एक मिनट मुझे आ, आप मुझे बो, आप मुझे बोलने दीजिए, आप मुझे बाबा जी बोलने दीजिए, जनता मजे ले रही है।
अरे ये क्या? आप बताइए, बताइए, मैं बताता हूँ, मैं बताता हूँ, मजे, मैं, मैं बताता हूँ, मेरी बहन, बोलिए, बोलिए मेरी बहन,
देखिए बॉर्डर बटालियन सड़कों पर डंडे खा रही है, हमारे डेली वेजर डंडे खा रहे हैं। बीएसएफ सीएस के एस्पिरेंट लगातार अट्ठासी दिन का भाजपा हेडक्वार्टर के बाहर धरने प्रदर्शन पर बैठे रहे। और साथ ही साथ हम डेंटल सर्जन की बात करते हैं, एनएचएम की बात करते हैं, नरेगा की बात करते हैं, और बात करें तो किस किस की करें, मजे तो ले रही है जनता, सड़कों पर उतर रही है, डंडे मिल रहे हैं, ऐसे मजे मिलते हैं सर।
बताइए, बताइए मेरी बात। मैं, मैं अभी आपकी बात सुनी, मैं आपको अभी पूछना चाहता हूँ।
सर
आपके पास एक गैस है खाना बनाने के लिए, आप पहले सब्जी बना रहे हो, सब्जी बनाने के साथ साथ ही आपको कोई बोल दे सब्जी बनाते बनाते ही भाई इसके साथ चावल भी बना दो, इसके बाद रोटी भी बना दो, तो वो पूरी नहीं बनेगी। पहले सब्जी बनेगी, उसके बाद चावल बनेंगे, उसके बाद रोटी बनेगी। सत्त वर्ष हुए बीजेपी पार्टी को, सत्त वर्ष, सत्त वर्ष, सुनिए, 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 मेरी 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 बात सुनिए।
ये भी नहीं करेंगे ना कि सब्जी का पतीला खुद ही गटक जाएंगे, लोगों चावल सूखे मिलेंगे लोगों को। जी जी।
सत्त वर्ष पत्थरबाजों से ये सरकार लड़ रही है, उग्रवादियों से ये सरकार लड़ रही है, मिलिटेंट जो नए तैयार होते हैं उनके साथ सरकार लड़ रही है, बॉर्डरों पर बैंकर बनाने के लिए सरकार काम कर रही है, एम्स बनाने के लिए सरकार काम कर रही है, रिंग रोड बनाने के लिए सरकार काम कर रही है, जम्मू से पुंछ फोर बाई रोड बनाने के लिए सरकार काम कर रही है, बड़े बड़े टंडल बनाने के लिए सरकार काम कर रही है, बड़े बड़े ब्रिज बनाने के लिए सरकार काम कर रही है।
बिल्कुल बिल्कुल अच्छा, अच्छा बिल्कुल काम बिल्कुल बिल्कुल अच्छा बिल्कुल बिल्कुल आपकी बिल्कुल।
सुनिए, सुनिए, घर मेरी बात सुनिए, घर घर शौचालय बनाने का सरकार काम कर रही है, घर घर सिलेंडर देने का सरकार काम कर रही है। बेल्ट सुनिए सुनिए, बेल्ट फोर्स के लिए, बेल्ट फोर्स के लिए, इंडिया आर्मी के लिए मुनीशन खरीदने का, मुनीशन खरीदने का सरकार काम कर रही है।
सिलेंडर भरवाना भी तो है सर, भरवाना भी तो है। खाली सिलेंडर को लेकर क्या करना है सर? खाली सिलेंडर को क्या करना है?
लड़ाकू जहाज खरीदने के सरकार काम कर रही है। अपने देश को नंबर वन बनाने के लिए सरकार काम कर रही है। 200 200 फुट चौड़ाई में कई सौ किलोमीटर एक्सप्रेस रोड सरकार काम कर रही है। बे अटल बिहारी वाजपेयी जी का एक बहुत बड़ा सपना था, उन्होंने कहा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को, भाई हर रोड जो है रोड के साथ अटैच होना चाहिए, भारत की तरक्की हो।
भले ही रोटी ना हो सर, भले ही निवाला ना हो सर, आप भी रविंदर रैना की तरह होते जा रहे हैं सर।
हमारे बेल्ट फोर्स के हमारे हमारे बेल्ट फोर्स के जो जवान हैं, हमारे बेल्ट हमारे बेल्ट फोर्स के सुनिए, हमारे बेल्ट फोर्स के जो जवान हैं उनको जंग करने तरफ रोडों की कोई कमी ना रहे, बड़े बड़े रोड बॉर्डरों पर बनाने का फैसला लिया।
सर आप रविंदर रैना की छवि बनते जा रहे हैं सर। ए, ए, एक चीज, एक चीज, एक सवाल, रविंदर रैना का पूरा असर हो गया आप पे सर, रविंदर रैना का पूरा असर हो गया आप पर
सुनिए, देश को बचाने का काम, सुनिए मैडम जी, हम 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 अगर सुनिए सुनिए मेरी, सात वर्ष में जो बीजेपी सरकार ने काम किया है वो कोई भी सरकार नहीं कर सकती। बीजेपी को टाइम दो ना, ढाई साल सरकार, सुन सुन, ढाई साल सरकार रही, ढाई साल उन लोगों से आपने सवाल करना चाहिए जिन्होंने उग्रवादियों को बढ़ावा दिया, जिन्होंने पत्थरबाजों को बढ़ावा दिया, उन लोगों को जिन्होंने हमारे इंडिया आर्मी के सब आज से लेकर सत्तर साल तक कभी भी कभी भी बैंकर नहीं बनाए थे फौज के लिए, फौज के लिए।
जी। ए, एक एक आप सुनिए ना, मेरा भी सवाल सुनिए ना सर, मेरा सवाल भी तो सुनिए सर, मेरा सवाल भी तो सुनिए सर। खाली पेट भजन भी नहीं होता सर, खाली पेट भजन भी नहीं होता सर, सर खाली खाली पेट भजन भी नहीं होता सर, खाली पेट भजन भी नहीं होता
हमारे जवान, हमारे जवान, हमारे जवान पेड़ों के पीछे, हमारे जवान मिट्टी के पीछे होकर पाकिस्तान से जंग करते थे। आज पूरे बॉर्डरों पर पूरे हिंदुस्तान में बैंकर बनाए हैं।
सर। हम आप आपके जज्बे को सैल्यूट करते हैं, आपका जज्बा देशभक्ति का देख के।
हमारे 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 राजनाथ सिंह जी, हमारे गृह मंत्री जी, हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारे राष्ट्रपति जी, जिन्होंने पूरे भारत में काम, अच्छा काम किया है।
पर एक चीज बताइए ना सर, सर आप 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 पूजा पाठी हैं, आप धार्मिक कार्य बड़े अच्छे से करते हैं।
यह तसल्ली बख्श काम है। बिल्कुल
एक सवाल बताए, एक जवाब दे, बड़े बुजुर्गों की कहावत है, खाली पेट भजन भी नहीं होता। होता है? बताइए, सच सच में बताइए।
बिल्कुल सच बात है, नहीं होता क्या खाली पेट पर।
तो फिर बताइए, जो जनता बेरोजगार है, हमारे युवा बेरोजगार हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट लाना अच्छी बात है सर, सर साथ ही युवाओं को रोजगार देना भी।
एक मिनट, एक मिनट, आप मुझे, आप मुझे बताइए मेरी बहन, ठीक है, सुनिए सुनिए,
बड़े बड़े प्रोजेक्टों से युवाओं को नौकरी नहीं मिलनी, उनका पेट नहीं भरना। हमारी जो गरीब जनता है महंगाई की मार से भी जूझ रही है।
आप मुझे बताइए,
सिलेंडर दिए, बड़ी अच्छी बात है, सिलेंडर में भरा भरना भी तो है, एक हजार से ऊपर पार हो गया सर,
मैं आपको पूछ रहा हूं, आप मेरी, मैं, मैं, मुझे, मुझे एक बात बताइए, ये जो दिल्ली वाले नौजवानों की बात है, आज हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट इनको पक्का करने की तैयारी कर रही है। बिजली वाले हमारे गवर्नर साहब को मैं नमन करता हूं, जिन्होंने बारह हजार आदमी पक्का करने का फैसला ले लिया है। अभी वाटर बॉक्स वाले जो पीएचई वाले हैं इनको पक्का करने का फैसला चल, इनकी फैल चल रही है।
क्योंकि दो क्योंकि क्योंकि दो बार दो बार प्रदर्शन,
कांग्रेस के दौरान, पिछली सरकारों के दौरान, एनसी के दौरान, दौरान जो ये सरकारें थी, इन लोगों ने बिना, एक मिनट में, बिना डॉक्यूमेंट दूं, बिना डॉक्यूमेंट इन लोगों को लगाया गया। पांच सौ रुपया, आठ सौ रुपया इनकी पे थी। आज हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट इनको पैंठ सौ रुपया तनख्वाह दे रही है और पक्का करने का फैसला ले रही है।
पैंसठ सौ से परिवार चलता है सर, पैंसठ सौ से परिवार चलता है।
अच्छा सुनिए सुनिए सुनिए, अगर सात वर्ष में इनका, इनका, एक मिनट एक मिनट सुनो, इनका मसला, इनका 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 जो मसला है दिल्ली वालों का, ये तीस साल, पच्चीस साल पुराना है।
और अब आपको बताते हैं, हमारे पास डॉक्यूमेंट पड़े हैं सर। भाजपा ने उनकी सैलरी नहीं बढ़ाई है।
या क्या उस दौरान बीजेपी सरकार थी?
बीजेपी ने मैनिफेस्टो में क्यों रखा था?
अब मुझे बताइए, अभी सात अच्छा अच्छा मुझे मुझे बताइए मुझे बताइए, मुझे बत, मुझे बताइए, मैं देखो, सच सच बोलो, सच बोलिए, सरकार ने काम किया है, अरबों खरबों रुपए का काम किया है जम्मू कश्मीर में।
सर बीजेपी ने बीजेपी ने मैनिफेस्टो में क्यों रखा था? आप इतने भावुक क्यों हो जाते हैं सर? जब बीजेपी की बात आती है भावुक क्यों हो जाते हैं सर? नहीं आप भावुक क्यों हो जाते हैं सर? तो जनता तक क्यों हमारे जम्मू कश्मीर की जनता तक क्यों नहीं पहुँचा?
अब बताइए, आपने बोला पेट भूखा है, आप हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, हमारी बीजेपी सरकार 80 करोड़ आदमी को फ्री राशन दे रही है, उसका कोई हिसाब नहीं है, उसका कोई हिसाब नहीं है।
वो बंद अब अब बंद कर दिया सर। अब बंद कर दिया ना वो।
कोई बात नहीं, कोरोना के दौरान दिया, कोरोना के दौरान दिया, फिर उसके उस, उसके बाद उसके बाद जो टीका कोरोना के दौरान,
फिर बाद में बाद में उनको हाल पे छोड़ दिया। किनको दे रहे थे जो गरीब जनता थी? आज वो अमीर होगी सर। आज वो जनता अमीर होगी अस्सी करोड़।
सुनिए, कोरोना के दौरान, कोरोना के दौरान जो बीजेपी पार्टी ने टीका निकाला, दुआ कोरोना का टीका जो बाहर पच्चीस सौ का मिलता था, आज हमारे हिंदुस्तान में डेढ़ सौ करोड़, डेढ़ सौ करोड़ जनता को फ्री टीके लगाए गए।
अब जनता अमीर होगी। पर लगता है सबसे बड़ा टीका तो आपको लगा सर। बाबा जी, सबसे बड़ा टीका तो आपको लग गया भाजपा का।
देश बचाने का काम किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने, मैडम जी, देश बचाने का काम किया, देश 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 बचाने का काम किया।
पर आपको जो टीका लगा वो शायद हमें भी नहीं पता कौन सा टीका लगा। सर वो देश बचाने का हर देशवासी के दिल में देश का जज्बा है, देश के तिरंगे के लिए।
तो फिर आज आज आपने देखा चार चार स्टेटों में, आपने देखा चार स्टेटों में बीजेपी जिंदाबाद।
पर पर एक चीज एक चीज एक चीज बिल्कुल सर।
क्यों?
और पंजाब में कैसे क्लीन पंजाब में क्या हुआ?
गुंडागर्दी थी, उस योगी जी ने गुंडागर्दी को खत्म किया, बुलडोजर लगाए, बुलडोजर लगा के गिराया गया, बदमाशों को खत्म किया।
सर पंजाब में क्या हुआ सर? सर पंजाब में पंजाब में क्या हुआ? सर पंजाब में क्या हो गया?
पंजाब में जो हुआ है कोई बात नहीं, पंजाब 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 आएगा, पंजाब पंजाब आएगा, कोई बात नहीं।
सर उसको भी सामने लाओ ना सर। कब आएगा सर? कब आएगा?
वो मैं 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 मैंने आपको बता, नहीं कहीं नहीं जाएगा, कहीं नहीं जाएगा, वो कहीं नहीं जाएगा।
अब तो गया। सर क्लीन स्वीप हो गया सर क्लीन स्वीप किया।
पंजाब हमारी गुरु गोबिंद सिंह जी की धरती है, हमारे गुरु नानक देव बाला मलताना दस गुरुदेव।
झाड़ू झाड़ू लग गया सर।
मैं मैं नमन करता हूं पंजाब को।
झाड़ू लगा दिया आपने सर।
सुनिए मेरी बात, पंजाब की जनता बोली है, बोली है, जब उनके दिमाग में आएगा वो बीजेपी के पास आएगी।
नहीं इसका मतलब जनता बोली जहाँ पे जीते वो जनता समझदार थी।
बोलिए, नहीं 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 नहीं, ये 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 बोली जाता है पंजाब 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 की जनता हमारी है, वो हमारी रहेगी।
क्योंकि कहीं ना कहीं योगी आदित्यनाथ की कार्य प्रणाली जनता को जो योगी आदित्यनाथ की कार्य प्रणाली पर जनता को विश्वास था।
पंजाब की जनता ने आ, सुनो सुनो सुनो, पंजाब सुनिए सुनिए, पंजाब की जनता ने जो काम किया है, जो जो सुनो, जो उनके दिमाग में बात आई, सुनो, जो उनके दिमाग में बात आई, वो बोले लोग हैं, वो आ जाएंगे हमारे कब्जे में, हमारे एरिया में, हमारे भारत में।
तभी उखाड़ फेंका सर। तभी उखाड़ फेंका भाजपा को। अच्छा काम किया सर। अच्छा काम किया सर। सर आपके मुंह से सच निकल गया।
भारत को बचाने, सुनो, आप बताइए केजरीवाल क्या पंजाब उसको भारत को बचा सकता है? केजरीवाल हुर्रियत का लीडर उठा के जेल में बंद कर सकता है? केजरीवाल मुख्यमंत्री को नथ डाल सकता है?
मौका सर मौका तो मौका मौका जिस जी।
और भाई सुनिए, केजरीवाल सुनिए, ये लोग हैं पानी फ्री, बिजली फ्री, ये नहीं होना चाहिए। देश बचाने की बात सोचो, देश कौन बचा सकता है?
चाहे जनता को सर मूल सुविधाएं ना मिले, देश तो देश सर्वोपरि है सर।
देश बचाने की बात की हमारे अटल, हमारे हमारे अटल बिहारी, हमारे हमारे हम हमारे अटल बिहारी वाजपेयी जी कहते थे, लीडर आते रहेंगे जाते रहेंगे, हमारा भारत बचना चाहिए, हमारा देश बचना चाहिए।
सर देश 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 सर्वोपरि है, पर देश के लोगों की मूल सुविधाओं का ध्यान रखना भी कर्तव्य है कहीं ना कहीं। देश नहीं बिल्कुल हमारे देश के
वो देश बीजेपी बचा सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जिंदाबाद, जिंदाबाद।
बिल्कुल।
जिंदाबाद।
सर लगता है लगता है पूरी तरह से आप भाजपा के हो गए हैं सर।
नहीं, भाजपा के नहीं, सच्चाई के, सच्चाई के।
हो गए? नहीं सर, भाजपा के हो गए। चलिए चलिए एक एक सवाल आपसे पूछते हैं।
आप बोलिए, बोलिए।
कश्मीर फाइल्स जो पिक्चर आते ही बवाल उठ गया, कि ये कह कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं इसमें कोई ना कोई साजिश है।
हाँ
आज से तीस साल पहले उन कश्मीरी माइग्रेंट्स का दर्द क्यों नहीं सामने आया? आज ला रहे हैं क्योंकि इलेक्शन पास है। ये भी एक विपक्षी दल लगातार सवाल उठा रहे हैं।
ठीक है,
और ये भी कहा जा रहा है, अंकुश शर्मा एकजुट के जो प्रधान है, कि अगर जम्मू फाइल बनेगी तो जो लोग जो हैं, जनता जो है, प्रधानमंत्री को सूली पर लटका देगी।
अच्छा, दो चीजें सोचिए। मैं आपको एक बात पूछना चाहता हूं, आप बोलते हो तीस साल पहले क्यों नहीं इसका सुझाव किया गया? जिन सरकारों ने ये गलत काम किए हैं वो अपनी गलती सामने आने देते हैं? कभी नहीं आने देते। इसकी गलती कौन निकाल रहा है? मैं नमन करता हूं जिन्होंने मूवी बनाई है, पिक्चर बनाई है कश्मीर की। <clears throat> जो जुल्म हुए हैं मेरी बहन, उन बेटियों पर जुल्म हुआ है, कश्मीरी पंडितों की बेटियों पर, उनकी औरतों पर जुल्म हुआ है, उनको लोगों को काटा गया है, कई लोगों को गबन किया गया है। ये पिक्चर नहीं, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आगे अपील करता हूं, इसकी जांच करवानी चाहिए कश्मीर की।
अभी भी कहा जा रहा है, अभी भी कहा जा रहा है पिक्चर पूरी,
ऐसे पाकिस्तानी एजेंटों को उठा के जेल में बंद करना चाहिए, जहां ऐसे लोगों को गोली मार देनी चाहिए।
पर अभी भी बाबा जी, अभी भी अभी भी कहा जा रहा है फ़िल्म में पूरा सच्चाई नहीं दिखाई जा रही,
पांच लाख, पांच लाख, पांच लाख लोगों को बाहर निकाला गया, जन्मभूमि छोड़ी गई, उनके घर जमीनें जो है वो कब्जे में ले ली।
तो अभी तक वापस क्यों नहीं लिया जा रहा?
यार इतना जुल्म, इतना पाप, हाँ किसका?
अभी तक उनको, अभी तक उनको उनका अधिकार क्यों नहीं मिल पाया? अगर पहले तीस साल से आज तक अधिकार क्यों नहीं?
तो यार अभी सात वर्ष हुए, क्या क्या करेगी बीजेपी? कितना कैंसर खत्म किया बीजेपी ने? पत्थरबाज कहाँ है? आज उग्रवादी वो थे जो जेलों में बंद किए जाते थे, चार साल के बाद छोड़े जाते थे, उनको मुर्गा खिलाया जाता था, आज गोली खिलाई जाती है, जब लोग भेजा जाता है वो नीचे नहीं आ सकते। ये फैसला लिया है बीजेपी सरकार ने। बीजेपी एक ऐसी सरकार है जो भारत को बचा सकती है, सच्चाई सामने ला सकती है। बाकी बात रही, जो लीडर देश के लिए काम करेंगे वो जनता उनका साथ देगी।
आने वाले समय में सर आप भी इलेक्शन में खड़े होने वाले हैं,
मैं इलेक्शन में क्या खड़ा हूँ, मैं धर्म नीति पर उतरा हूं, मेरी एक ही सोच है।
फिर धर्म नीति का और सियासत का कोई जोड़ नहीं सर।
तो धर्म नीति क्या होती है? धर्म नीति पता क्या होती है? सच बोलना, सच बोलना, सच्चाई बोलनी।
आपको लगता है सियासत में, सियासत में सच बोलने वालों को आगे निकला निकाल ले दिया था, आगे जा आगे।
वो मुझे ना आगे ना, मुझे कोई ना आगे आने दे, लेकिन मैं सच बोलूंगा, सच, सच्चाई का साथ। अगर मेरे बयान, मेरे, मेरे बयान कश्मीरी लीडरों के ना पर जाते हैं, या पाकिस्तान के लिए बोलता हूं, या उग्रवादियों के लिए बोलता हूं, या कश्मीरी पंडित, मैं सच्चाई पर बोलता हूं जो सच है।
आपको लगता है आपको किसी पार्टी की जरूरत है बाबा जी? आपको लगता है आपको किसी पार्टी की जरूरत है? आप तो खुद में एक बहुत बड़ी शख्सियत है, आपने लोगों का दिल जीता हुआ है, आप धार्मिक धार्मिक कार्य में सक्रिय हैं उस कार्य में।
मेरी, मेरी बात सुनिए, मेरी, मेरी बात सुनिए, मेरी बात सुनिए।
हाँ,
मेरे पास ऐसे गरीब परिवार हैं जिनको नौकरी की ज़रूरत है, जिन लोगों को मदद की ज़रूरत है, वो सुनिए, मैं मैं बताता हूँ ना, मैं इतना घर से नहीं कर सकता हूँ।
पर अभी तक तो आप खुद से करते आए हैं सर।
अगर हम सरकार के साथ जुड़ेंगे, सरकार हमारी मदद करेगी, हम जनता की मदद करेंगे। वोट देने वाला, मैं ये भी बता देता हूँ मैं क्यों आया हूँ।
आपके गाँव के लोग अभी मिले थे मेरे को, वो बेचारे रो रहे हैं, उनके ट्रैक्टर कब कब से हैं, बेचारों ने बैंक से लोन लेकर ट्रैक्टर खरीदे थे, पुलिस ने पकड़े, आज लाख लाख तो उनके ऊपर बेचारों के ऊपर वो चढ़ गया है।
वो वो मैंने वो मैंने गवर्नर गवर्नर साहब के आगे अपील की है, भाई जो भी, मैं सुनिए ना सुनिए ना मे, मेरा बयान भी सुनिए ना, ये मेरा बयान गलत होगा तो आप मुझे जवाब करना।
हाँ वो वो गरीब नहीं है क्या, वो अमीर लोग हैं क्या?
मैंने गवर्नर साहब के आगे अपील की है, रेता बजरी को फ्री किया जाए, रेता बजरी को फ्री किया जाए, और जो ट्रैक्टर टिप्परों वाले हैं इनको कोई भी दिक्कत, कोई भी परेशानी नहीं आनी चाहिए। ये हमारे गरीब लोग हैं, सौ में तीस लोग ऐसे हैं जो गाड़ी ट्रैक्टर टिप्पर चलाते हैं, अपना परिवार पालते हैं। मैं चाहता हूं इनको कोई परेशानी नहीं आनी चाहिए। ये मेरी एक सोच है और मैं दस बार भी आगे बयान दे चुका हूं। मैं आप इसलिए तो बोलते हो बाबा जी आप राज, राजनीति में क्यों आ रहे हो, मैं इसीलिए आता हूं, किसी के साथ गलत नहीं होना चाहिए। अगर मैं कहीं पावर में आया, कहीं मैं पावर में आया, गरीबों गरीब गरीब गरीबों गरीबों की मदद करनी चाहिए।
इसका इसका मतलब हो रहा ना गलत सर, इसका मतलब जनता के साथ हो रहा ना गलत, तो क्या आपको लगा मुझे राजनीति में उतरना चाहिए? सवाल ये, इसका मतलब गरीबों के साथ गलत हो रहा है, तभी तो आप राजनीति में उतरे हैं सर।
ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ है कहीं, सुनिए, ऐसा कुछ है कहीं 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 लोग बैठे हुए हैं जो बीजेपी सरकार को भी ही रोकना चाहते हैं, कहीं कहीं बैठे हुए हैं।
इस पे भी सर, इस पे भी बीजेपी को आप फेवर कर रहे हैं, क्योंकि कलम तो उनके हाथ में, केंद्र में सरकार उनकी है सर।
क्यों?
तो अब अब किसका उनको आदेश चाहिए, आप किसका आदेश चाहिए?
जम्मू में ज, आ, आप मुझे बताइए, आप मुझे बताइए, जम्मू में जैसे ही बीजेपी का मुख्यमंत्री बनता है, अगर एक भी जवान का काम रुकेगा तो आप मुझे मेरे से बयान करना, बयान करना। मैडम महबूबा के साथ
तब भी आपने ये कहना पुरानी सरकारों की पाप की घंटी है सर, जैसे अभी तक कहते आए हैं, क्योंकि भाजपा ने सर।
सुनिए सुनिए, मैडम मह, मैडम महबूबा ने ऐलान किया, सरकारी नाले, सरकारी खड्डे, सरकारी तवियां, जहां जहां जमीन मिलती है वहां कब्जा करो।
चलिए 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 सर, एक आखिरी सवाल, समय की कमी के आते एक चीज़ बताइए, जिस तरह से भारी पाँच में से चार राज्यों में भाजपा ने प्रचंड बहुमत पाया, इसी तरह से जम्मू में जब केंद्र में सरकार बनी थी प्रचंड बहुमत हमारी जनता ने दिया था, ये आप भी जानते हैं, हम लोग भी जानते हैं। सबसे पहले ये कहा था कि अगर केंद्र में हमारी सरकार बनेगी तो सबसे पहले डेली वेजर्स के मुद्दे को हल किया जाएगा। आज कितने साल से हो गए अभी तक वो कह रहे हैं।
बिल्कुल इनके इनकी
अब जब जब हम सवाल पूछते कहते हैं पुरानी सरकारों की पाप की घंटी है। अरे झूठ तो आप लोग बोल रहे हो, या तो मैनिफेस्टो में रखते नहीं, हमारे पास तो वो कॉपियाँ भी पड़ी हुई हैं, फिर आप कहते हो पुरानी सरकार, अगर पुरानी सरकारों की पाप की घंटी थी तो मैनिफेस्टो में क्यों रखा? और अब आप कह रहे हैं कि अगर मुख्यमंत्री बनता है, आपको लगता है जम्मू कश्मीर की जनता अब भाजपा पर विश्वास कर पाएगी? ये आखिरी सवाल है हमारा।
क्यों नहीं विश्वास करेगी भाई? जनता किसका साथ देगी? जो मिलिटेंटों को बढ़ावा देते हैं, जो उग्रवादियों को बढ़ावा देते हैं, जो पत्थरबाजों को बढ़ावा देते हैं, जो पाकिस्तान का झंडा खड़ा करते हैं जम्मू कश्मीर में, किसका साथ देगी जनता?
आप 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 आप, आप
मुझे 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 ये बताइए।
आज, आज पहले लोग कहते थे ये यूपी में, सुनिए, यूपी में, बाहरी स्टेटों में बीजेपी ऐसा होगा, ऐसा होगा।
पंजाब में किसका साथ दिया? पंजाब में किसका साथ दिया जनता ने?
आज बीजेपी जीत के आ रही है, जनता जानती है हमें देश बचाना बहुत जरूरी है।
तो पंजाब में जनता ने किसका साथ दिया, आप बताइए।
कुछ का पंजाब, मैंने बोला पंजाब की जनता थोड़ी बोली है, वो आ जाएगी रास्ते में।
मतलब जहां बीजेपी को वोट नहीं मिला वो जनता बेवकूफ और बोली है, जहां बीजेपी को वोट मिला वहां जनता समझदार है।
नहीं नहीं, वोट क्यों नहीं, क्यों नहीं, वोट नहीं। पंजाब की जनता को भड़काया गया, भड़काया गया, बड़, नहीं नहीं नहीं, भड़काया गया, वहां किसानों के बारे में भड़काया गया, लड़ाया गया।
सर ऐसे नहीं चलेगा बाबा जी, ऐसे नहीं चलेगा, दोहरी राजनीति नहीं चलेगी, दोहरी दोहरी राजनीति, सात सौ किसानों की जानें गई हैं सर।
आप दोहरी क्यों? आ, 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 आ मुझे बताइए, मुझे बताइए, आप मुझे, मुझे बताइए, जो भाई आप पहले मेरी बात सुनिए, आप जब पहले हमारी गवर्नमेंट थी, क्या वो किसानों के खाते में छह हजार रुपया साल का डालती थी?
वहां तो ये भी कहा जाता था खालिस्तानी विपक्ष की चाल है, तो आज तो कांग्रेस का भी पत्ता साफ है वहां पर। उसके डालने के बाद भी, डालने के बाद भी सफाया हुआ सर, डालने के बाद भी सफाया हुआ पंजाब का, पंजाब में।
नहीं डालती थी। आज हमारी सरकार, हमारी बीजेपी सरकार हर किसान के खाते में, हर किसान के खाते में पैसे डाल रही है। ब-, आप बताइए, जो भड़काने वाले लोग होते हैं ना, लोग लड़ाने वाले, ये ऐसे लोग होते हैं जो देश को कमजोर कर सकते हैं, तो देश को कमजोर करना चाहते हैं।
हम जम्मू कश्मीर की बात कर रहे हैं, आप बताइए।
मैं जम्मू कश्मीर की ही बात कर रहा हूं। मैं, मैं आपको ये बता, बताना चाहता हूं, कुछ जम्मू कश्मीर में भी लोग ऐसे हैं जो अपनी जनता को कमजोर करना चाहते हैं। हमें इनके भड़कावे में नहीं आना चाहिए। आप मुझे बताओ, जब मैंने मैडम महबूबा का सवाल पूछा था आपको, जब वो बीजेपी के, आ, पार्टी में, आ, उसका सरकार बनाई, मिलजुल कर सरकार बनाई, हाँ हाँ बनी सरकार बनी, सबको पता है।
मिली जुली सरकार बनी थी उसमें, दोनों ने मिल गठबंधन सरकार थी, तब वो आतंकी नहीं थे सर, देशद्रोही नहीं थे तब।
आप सुनिए मेरी बात, पहले बता, पहले बताइए, अगर मैंने आपके घर में देखना है तो आपके घर में क्यों, आ, आ, आपके घर में कहाँ कहाँ कोई पाकिस्तानी सपोर्टर बैठे हुए हैं, तो मैंने आपके घर अंदर जाना पड़ेगा, हमें मुझे जान की बाजी भी लगानी पड़ेगी।
घर का भेदी लंका ढाएगा ना।
इसलिए उसके साथ सरकार बना के हमारी बीजेपी सरकार ने पूरे कश्मीर के अड्डे जो हैं वो ढूंढ निकाले हैं, कहां कहां दरिंदे बैठे हुए हैं। आज इसलिए उन दरिंदों को उठा के जेल में बंद किए जाए। पिछली सरकारों ने बड़े बड़े कांग्रेस के लीडर जस्सी मलिक मिलिटेंट उग्रवादी उसके साथ पंजे मिलाते, हाथ मिलाते, जफ्फे लगाते थे। हमारे बीजेपी लीडरों ने उसको उठा के जेल में बंद किया है।
सर आप आपसे एक बार बार उधर मत घुमाइए रविंद्र राणा जी की तरह आप घुमा कर सवाल भी मैं हम बात करें जम्मू कश्मीर की, सच्ची करिए, आपको अधिकार है बात करने का।
आप बताइए, आप बताइए, आप क्यों नहीं कमाइए, आप मुझे ये बताइए। अब नहीं, मैं सवाल नहीं, मैं सच्ची बात करता हूं, सच सच्ची सच्ची सच्ची।
जम्मू कश्मीर की बात करें, रविंद्र राणा जी आपके जो प्रदेश अध्यक्ष है कहते हैं इस बार पचास पार, जहां पर विपक्षी दल कह रहे थे आज daily wager, BSF, border battalion, जितने भी डेंटल सर सब कहते हैं इस बार आप लखनपुर पार।
आ, आप मुझे बताओ, जितने भी मुद्दे उठाए हैं, मेरी बहन आपके चैनल के थ्रू पूरी दुनिया देख रही है।
बिल्कुल
पहले डेली वालों का जो मुद्दा आया है, ये मुद्दा तीस साल पुराना है। तीस साल की जो पिछली सरकारें थी वो क्या कर रही थी? अगर इन बच्चों को लगाया है, इनको पक्का क्यों नहीं किया?
मैनिफेस्टो, अरे सर सुनो ना, बिल्कुल मैनिफेस्टो में रखा था, बीजेपी ने लालच दिया था, एक लॉलीपॉप दिया था बीजेपी ने, लॉलीपॉप दिया था बीजेपी ने सर, ये मैनिफेस्टो में रखा, इसे आप झुठला नहीं सकते।
ये बीजेपी के लिए छोड़ के रखा थी इन्हें। सुनिए मेरी बात, मेरी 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 बात सुनिए। ये इन लोगों ने अपराध, इन इन लोगों ने अपराध फैला के रखा हुआ। सुनिए, बीजेपी ने, बीजेपी सत्तर वर्ष की, बीजेपी सत्तर वर्ष की आई हुई है। तीस साल पुराना, पच्चीस साल पुराना इनका मसला था, इनका मसला था।
जितना भी कैंसर पिछली सरकारों सरकारों ने फैला के भारत में रखा हुआ है, आज बीजेपी एक एक कैंसर को साफ कर रही है और जवानों को हक देने वाली है। मैं जवानों के आगे सुनिए, मैं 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 जवान सुन
बीजेपी में बाबा चंचल भी हैं। आप, आप, आप खुद को कहाँ देखते हैं? अगर आपको मौका देती जनता, आप क्या इन मुद्दों को सोल्यूशन कर पाओगे?
पहले
आप क्या इन मुद्दों को हल पाओगे, हल कर पाओगे? जो अभी हमने ट्रैक्टर्स के भी का बात की है, जिन लोगों ने कर्ज लिया हुआ है वो कहाँ का कहाँ उनका ब्याज पहुँच चुका है और उनको मुश्किल हो गया अपने घर की रोजी रोटी चलाना।
मैं मैं आपको आपको एक
बात करें जो युवा सड़कों पर है, क्या बाबा चंचल की बात की सुनवाई होगी अगर जनता आपको मौका देती है?
मैं जवानों के साथ हूँ। कौन बोलता मैं जवानों के साथ?
क्योंकि नेताओं की, नेताओं की हम बात नहीं करते, क्योंकि आप, आप धार्मिक धर्म से जुड़े हुए हैं, धार्मिक कार्यों में सक्रिय हैं, हम वो जानते, भली भांति जानते।
नेता को छोड़िए, मैं जवानों के साथ हूँ भाई।
कहीं ना कहीं जनता के दिलों ने, दिलों में आपने जगह बनाई है। कई ऐसी बेटियों के घर भी आपने बसाए हैं, शायद जिनके माता पिता के पास उतनी गुंजाइश नहीं कि उनको अपने ससुराल तक पहुंचा सके। आपने मदद की, आपकी जितने भी साथ में आपके कार्यकर्ता उन्होंने मदद की। सवाल ये हम बाबा चंचल से बात कर रहे हैं, अगर आपको जनता मौका देती, क्योंकि हम नेताओं की बात नहीं करते, क्योंकि नेता बोलते कुछ है, करते कुछ और होता कुछ है, क्योंकि हम उन पर विश्वास नहीं करते। पर बाबा चंचल वहाँ कहाँ पर अपने आप को देखते हैं, कहाँ पर जम्मू कश्मीर की आने वाली सियासत में देखते हैं कि अगर आपको मौका देती जनता, क्या आप इन मुद्दों को हल कर पाएंगे?
मैं जवानों के साथ हूँ। कहते हैं जवान भारत की शान। वोट देने वाला जो होता है वो एक भगवान का रूप है, वोट लेने वाला जो होता है वो उसके पाँव की धूल है। लीडर में वोटर में बहुत फर्क होता है। जो वोटर होता है वो भगवान का रूप है, उसकी जगह, उसकी वोटर की जगह जहां, जहां दिल में, और जो लीडर होता है उसकी जगह वोटर के पाँव में रहनी चाहिए चौबीस घंटे।
ये आप समझते हैं, बिल्कुल।
क्यों?
तो क्यों वोटर आज भाजपा हेडक्वार्टर के बाहर है, उनको क्यों नहीं अंदर जाने दिया जाता सर?
मैं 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 बताता हूं, मैं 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 आपको बताता हूं। अभी मुख्यमंत्री तो हमारा आने दो, अभी गवर्नर साहब
अगर नहीं आएगा तब तक वहां पे बाहर खड़े रहेंगे युवा हमारे।
गवर्नर साहब हमारे अच्छा काम कर रहे हैं।
आज सी I S B सब
governor गवर्नर साहब ने बारह हजार डेली वालों को पक्का किया। आगे जो पीएचई वाले हैं, हमें डिमांड की है, मैंने आपके मीडिया के थ्रू कोई सैकड़ों की तय पर इंटरव्यू दिए हैं, भाई डेली वालों को पक्का किया जाए, इनकी उम्र जो है वो होती जा रही है, इनको पक्का करना चाहिए। मैं, मैं मैंने ये थोड़ा भाई आज मैं पहला इंटरव्यू दे रहा हूँ, मैं एक आपके सवालों का जवाब दे रहा था। वोटर में लीडर में आपने पूछा है क्या फर्क होना चाहिए। लीडर जो होता है वो एक गोबर के ढेर की तरह होता है, उस पर गोबर फेंकते हैं, गंद फेंकते हैं, जब उसको काट कर खेत में डालते हैं तो वो चार गुने बद खेत में फसल देता है किसान को। लीडर ऐसा होना चाहिए जो जनता के लिए काम करे, कई गुना उनको लाभ और फायदा दे और देश के लिए काम करे। और जो आ, लीडर के पास कुर्सी है वो लीडर की कुर्सी नहीं है, वो एक वोटर की कुर्सी है। अगर अगर हम मैं- मैं- मैं बताता हूँ, कुर्सी को छोड़िए, हम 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 नीचे बैठने वाले लोग हैं।
नेता तो ऐसे चिपक कर बैठे हैं, फेविकोल का गोल लगा
अगर लीडर कुर्सी पर बैठा हुआ है, दस लोग आते हैं, कुर्सी मिलती है, एक आदमी पिता समान या माता समान खड़ा है, तो लीडर का धर्म बनता है अपनी कुर्सी को छोड़ के पीछे हटना, उस पिता समान इंसान को ऊपर बैठाना। भाई ये कुर्सी आपकी दी हुई है, ये कुर्सी आपकी है, मेरे बाप की नहीं। कुर्सी किसी के बाप नहीं, कुर्सी जो होती है वो जनता की, एक वोटर की होती है।
मैं डोगरी भाषा में, पता नहीं आपको समझ लगेगी।
आ जाएगी सर, आ जाएगी, बोलिए।
फिर मैं बोल बोलता
असें आंदी डोगरी, ऐसी गल्ल नहीं है, तुस बोलो।
आखदे मां पुत्तरा दी जन्म देऐ, जिसलै मां बेटे दी जन्म दिंदी है ना, तो उसलै सांभने आह्ली दूई मां होंदी। उसलै मां मौत कन्नै लड़ा दी होंदी, बेटा बी मौत कन्नै होंदा लड़ा दा। आखदे मां पुत्तरा दी जन्म देऐ ते मां सांभने आह्ली कोई होर, ओह् बच्चे दी संभालने आह्ली कोई होर होंदी। मैं उसी बी नमन करना। आखदे घरा गेदा बाहर कोई बमार होई जा तो उसी चुक्कियै अस्पताल लेने आह्ले लोक होर, अगर कुसै दी डैथ होई जा ते उसी मूंढा लाने आह्ले लोक होर। आखदे सच्चा लीडर ओह् होंदा जित्थै कम्म करान ग्रां दे लोक, जि'नें वोट होंदे न दित्ते।
धन्यवाद।
ये मेरी अपनी क्वालिटी।
दर्शकों, ये थे हमारे साथ बाबा चंचल, जो धार्मिक कार्यों को काफ़ी सक्रिय हैं और काफ़ी सारी, बार बार हम ये कहते हैं कि काफ़ी बेटियों के सर पर इन्होंने हाथ रखा और वाकई सराहनीय कार्य है। सवाल ये कि इनसे आज पूछा गया कि आखिर क्यों इन्होंने सियासत का दामन थामा और देशभक्ति की भावना हर एक देशवासी में है। हमारे हिंदुस्तान की यही खासियत और हमें गर्व है कि हम हिंदुस्तान के बाशिंदे हैं। सवाल बड़ा ये है कि जो नेता लोग सिर्फ वोट बैंक की राजनीति खेलते हैं, जो जनता को वरगलाते हैं, जनता के साथ झूठे वायदे करते हैं, पर ये जनता है आज के दौर में अपनी ताकत, अपने वोट की ताकत को पहचान चुकी है। अब ज़रूरत है कि सियासी पार्टियों का अपने वोट की ताकत दिखाना, यानी समय आ चुका हुआ, आने ही वाला है। अब देखना ये है कि क्या जनता बाबा चंचल जी जैसे एक साफ दिल व्यक्ति को अपना प्रतिनिधि चुनती है या उन लोगों को जो बड़ी बड़ी एसी रूम में बैठते, बड़ी बड़ी गाड़ियों में बैठकर जनता को कितने फुट दूर से देखकर भाग जाते हैं, यानी उनके कार्यालयों में आने की अनुमति भी नहीं है। ऐसी पार्टियों को चाहिए या बाबा जी को चाहिए जो आपके साथ धरती पर बैठते हैं, ज़मीन पर बैठते हैं, एक साथ खाना खाते हैं। और देखना ये है कि आने वाले समय में क्या जम्मू कश्मीर में भाजपा, जब भी भाजपा की बात आती बाबा, बाबा जी बड़े भावुक हो जाते हैं। देशभक्ति की भावना इनके अंदर क्या हम हर एक व्यक्ति के अंदर कूट कूट कर भरी है, पर भाजपा के लिए भी इनके दिल में एक अलग सा कोना है। जब भी हम बात करते हैं भाजपा, बाबा जी का अंदर का जो है ना, भाजपा का एक नेता, एक कार्यकर्ता, वो जाग पड़ता है। अब देखना यह है कि क्या बाबा जी से, बाबा जी की सपोर्ट से क्या भारतीय जनता पार्टी और मजबूत होती है, और जो या भारतीय जनता पार्टी की वजह से बाबा जी मजबूत होते हैं। अब देखना यह है कि जनता किस पर विश्वास जताती है, बाबा चंचल पर या भाजपा पर, ये तो आने वाला समय बताएगा। अपने कमेंट जरूर कमेंट बॉक्स में दीजिए, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर कीजिए। जुड़े रहिए हमारे साथ अगले अपडेट के लिए। जय हिंद, जय भारत।